Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे JADAVPUR UNIVERSITY की फिर से। सो, इनकी तरफ से नोटिफिकेशन आया हुआ है phd के लिए एंड यस उसी को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आप इनकी वेबसाइट jaduniv.edu.in पर विजिट करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद आप किसी भी एक ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। सो ये जो ओवरऑल एक्टिव नोटिस है वो सेक्शन ओपन हो जाएगा, ठीक है। इसमें आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन जो लेटेस्ट है, admission to PhD programme arts. So पहले साइंस के लिए आया था, अभी आर्ट्स के लिए नोटिफिकेशन आ चुका है। इस पर क्लिक करिएगा तो यहाँ पे आपको एक दो ऑप्शंस दिख रहे हैं, एक फॉर्म का है, दूसरा डिटेल का है। तो हम देखेंगे सबसे पहले details. So twenty first of June को नोटिफिकेशन आया है। डिपार्टमेंट्स की बात करें जहाँ पे फॉर्म्स एक्टिव हैं, so Bengali, comparative literature, economics, education, English, film studies, history, IR, library and information science, philosophy, physical education, Sanskrit, sociology, ठीक है। आफ्टर दैट क्राइटेरिया, सो आपने कंप्लीट किया हो तो देखिए इसमें क्लियरली लिखा है must have completed results of 2 year MA। तो एमए किया है, इक्विवेलेंट डिग्री है, रिजल्ट कंप्लीटली आ चुके हैं, 55% मार्क्स हैं तो आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। 5% रिलैक्सेशन है जो भी रिजर्व कैंडिडेट्स हैं उनके लिए। स्टेट के ही रूल्स आई थिंक फॉलो होंगे तो आप देख लीजिएगा, राइट। अगर आप इस स्टेट में हो तभी अप्लाई करिएगा। Relaxation, I mean sorry not relaxation, kind of like category के लिए, ठीक है। आफ्टर दैट एप्लीकेंट जिनकी जो एमए डिग्री इक्विवेलेंट डिग्री 2 ईयर से कम ड्यूरेशन की है तो उनका फिर भी एटलीस्ट जो यूजी पीजी का ओवरऑल स्टडी है वो टोटल 5 इयर्स की होनी ही चाहिए। अगर ऐसा है तभी आप एलिजिबल हैं, ठीक है। नेक्स्ट प्रोसेस, तो देखिए आपको अप्लाई करना है प्रिस्क्राइब फॉर्म में, वैसे आपने लिंक देखा था अभी, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे है एप्लीकेशन फ़ी 500 है पर सब्जेक्ट, तो एक के लिए अप्लाई करेंगे तो 500, दो के लिए करेंगे तो 1000, ठीक है। एस बी आई कलेक्ट के थ्रू ऑनलाइन ही पेमेंट करना है। पेमेंट करेंगे उसके बाद जो डाउनलोडेड फॉर्म है साथ में आपके ऑनलाइन पेमेंट रिसीट एंड सारे टेस्टिमोनियल्स आपके आपको सबमिट करने होंगे इस एड्रेस पे। तो Kolkata JADAVPUR UNIVERSITY main campus PhD cell arts आपको जाना होगा, ठीक है। वहीं पे सबमिट होगा। तो kind of like of course offline mode से ही एडमिशन है, कुछ प्रोसेस ऑनलाइन है, बाकी मेनली सबमिशन जो है वो ऑफलाइन है। लास्ट डेट टेंथ ऑफ जुलाई है, तो 10 जुलाई 4:30 बजे तक आपको सबमिट कर ही देना है एंड पेमेंट आप 9 जुलाई तक कर सकेंगे, ठीक है। बाकी यहाँ टाइम देख लीजिए, 10 से 2 एंड 3 बजे तक है, आई मीन 10 से 2 है, फिर 3 से 4:30 है। सैटरडे संडे एंड हॉलीडेज़ में नहीं आप मिल पाएंगे, तो वर्किंग डेज़ में ही आपको जाना होगा, वीक डेज़ में। नेक्स्ट यहाँ पे है, अगर डिले होता है तो वैसे तो स्टार्टिंग में लिखा है कि आपको ये सबमिट करना है, बट अगर आप पोस्ट से भेज रहे हैं तो पोस्ट डिले के लिए जो यूनिवर्सिटी है रिस्पॉन्सिबल नहीं होगी। ये डॉक्यूमेंट्स हैं सारे जो कि आपको अटैच करने होंगे, साथ में सेंड करने होंगे, तो भूलिएगा नहीं। आफ्टर दैट यहाँ पे है कि रिटन टेस्ट के बारे में बेसिकली। सो आप पहले रिटर्न देंगे, अगर उसमें सेलेक्ट होते हैं तो फिर आप इंटरव्यू देंगे डिपार्टमेंट में। अगर आपके पास एम फिल डिग्री है या फिर आप आपने लाइक एम फिल में एडमिशन लिया था रिटन टेस्ट के थ्रू, या फिर अगर आपने नेट सेट गेट क्वालिफाई किया है तो आप सभी एग्जेम्प्टेड हैं, आप डायरेक्टली इंटरव्यू देंगे, आप रिटर्न नहीं देंगे, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए सब्जेक्ट्स वगैरह लिखा हुआ है, तो क्या कंडीशन फुलफिल करते हो आप। तो जैसे एम फिल किया है एंड सपोज आप बंगाली डिपार्टमेंट में अप्लाई कर रहे हैं एंड आपने एम फिल बंगाली में किया है तो येस आप एग्जेम्प्टेड हैं, एंड बाकी इससे रिलेटेड सब्जेक्ट्स में है तो भी आप एग्जेम्प्टेड हैं, ठीक है। तो येस येस लिखा हुआ है, आप देख लीजिएगा कि आपकी जो, जो भी क्राइटेरिया, जैसे नेट, नेट गेट बोला गया है तो किस सब्जेक्ट में होना चाहिए, तो बंगाली के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो नेट गेट वगैरह बंगाली में है तब आप एग्जेम्प्टेड हैं, रेलेवेंट सब्जेक्ट में है तो भी आप एग्जेम्प्टेड हैं। इकोनॉमिक्स के लिए देखिए जैसे यहाँ लिखा हुआ है कि अगर आप सिर्फ इकोनॉमिक्स में एम फिल हैं तो एग्जेम्प्टेड है, या इकोनॉमिक्स में नेट वगैरह है तो एग्जेम्प्टेड है, अदर सब्जेक्ट्स में है तो नहीं है। तो येस नो देख लीजिएगा एंड अकॉर्डिंगली आप अप्लाई करिएगा, ठीक है। नो वाला ज़रूर देखिएगा। सो यस, ये सारे सब्जेक्ट्स के बारे में है। बाकी ए बी सी लिखा हुआ है, तो जो रेलेवेंट सब्जेक्ट्स के बोला गया है वो भी कौन कौन से हैं, जैसे बंगाली के लिए comparative literature, English and Sanskrit है। सो ऐसा नहीं है कि कोई भी सब्जेक्ट हो जो आपको लगता हो इसमें जो लिखा है रिलेवेंट है, अगर उसमें डिग्री है, उसमें आपके पास नेट गेट है तो ही आप एलिजिबल होंगे एग्जाम्पशन के लिए। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है, तो इसको देख लीजिएगा। एंड नेक्स्ट यहाँ पे है उन कैंडिडेट्स के लिए जिन्होंने JADAVPUR UNIVERSITY नहीं कहीं और से किया एम फिल डिग्री, तो आपको सर्टिफिकेट वहाँ पे सबमिट करना होगा कि जो PhD कोर्स में आपका सिलेक्शन था वो रिटन टेस्ट के थ्रू हुआ था। अगर डायरेक्टली ऐसे सब, सब सिलेक्शन हो गया तो आप एलिजिबल नहीं होंगे, राइट। बाकी प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स आप सबमिट करेंगे तभी आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। वैकेंसीज तो आप कैटेगरी वाइज देख लीजिएगा, हम बात कर लेते हैं total. So Bengali up to 16, तो अप टू मतलब टोटल 16 सीट्स हैं। अभी कितने एडमिशन होंगे, कौन से टीचर अपने अंडर लेंगे, स्टूडेंट को नहीं लेंगे, वो सब्जेक्टिव होता है, वो टीचर पर डिपेंड करेगा। बट हाँ, टोटल ओवरऑल वैकेंसीज अभी तक 16 है। कंपैरेटिव लिटरेचर में सिमिलरली 8, स्पेशलाइजेशन ओपन ही है, इकोनॉमिक्स में 17 है, then education 20, English 6, film studies 6, history 2, I R 17, library information science 4, philosophy 11, इसमें स्पेशलाइजेशन देख लीजिएगा, then physical education 9, Sanskrit 13, sociology 5, ठीक है। बाकी यहाँ पे जो रूल्स वगैरह हैं, जैसे गवर्नमेंट ऑफ वेस्ट बंगाल का कुछ सर्कुलर था कि जो भी एस सी एस टी हैं अदर स्टेट्स के, वेस्ट बंगाल के बाहर के, ठीक है, तो आपको नहीं मिलेगा कोटा, ये लिखा हुआ है not entitled to get the benefit of reserve quota, तो आप सभी अनरिजर्व्ड ही रहेंगे, तो देख लीजिएगा। एंड प्लीज़ गलत मत फिल करिएगा, 5 पेजेस का ही ये पीडीएफ है, तो अच्छे से इन चीज़ों को देख लीजिएगा, राइट। बाकी यहाँ एम फिल स्टूडेंट अगर आप जे यू के इसी यूनिवर्सिटी के हैं तो आप रिटर्न एग्जेम्पशन, एग्जेम्पशन ले सकते हैं। एंड ये कंडीशन है कि आप 31 जुलाई से पहले एम फिल डिफेंड कर लें, वाइवा वगैरह जो भी है वो हो जाए, ठीक है। बाकी कोर्स वर्क वगैरह मैंडेटरी होगा PhD स्कॉलर्स के लिए, स्पेसिफिकली आर पी ई जो कि मैंडेटरी कोर्स है। इसके अलावा आई मीन मैंडेटरी आपका कोर्स ही है, मतलब PhD कोर्स वर्क में अलग अलग पेपर्स होते हैं तो वैसा है। देन नॉट लिखा हुआ है, तो अगर आप कहीं और एनरोल्ड हैं तो आप अप्लाई मत करिएगा, कंसिडर नहीं किए जाएंगे PhD के लिए। इसी तरह से अगर एमए अभी तक कंप्लीट नहीं है लास्ट डेट से पहले तो भी आप कंसिडर नहीं किए जाएंगे। तो कहीं और से PhD कर रहे हैं तो मत अप्लाई करिए, अगर एमए कंप्लीट नहीं है तो भी मत अप्लाई करिएगा। बाकी लिस्ट वगैरह वेबसाइट पे आएगी। फिर यहाँ पे एसओपी है, सो येस आपको एसओपी इंटरव्यू के टाइम में लेकर जाना होगा, statement of purpose, right, around 500 words का। अभी नहीं सबमिट करना है आई थिंक, क्योंकि लिखा नहीं है, बट हम बाद में लेकर जाना होगा इंटरव्यू के टाइम। देन यहाँ पे है इकोनॉमिक्स के लिए, तो देखिए एप्लीकेंट्स, अगर आप मतलब जो भी एप्लीकेंट्स इकोनॉमिक्स के लिए अप्लाई करें उन्हें दो लेटर्स ऑफ रिकमेंडेशन भी भेजना होगा। यहाँ से आप फॉर्मेट देख सकते हैं, तो वो भी सील्ड एनवेलप्स में होंगे हेड डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक्स के लिए। ऑल्सो आपको इंटरव्यू के टाइम एसओपी देना होगा, प्रेजेंट करना होगा। तो यस, ये कुछ बातें थी, ये इन्फॉर्मेशंस थी JADAVPUR UNIVERSITY से रिलेटेड। जहाँ तक फेलोशिप की बात है तो ये सोच कर चलिएगा कि नहीं मिलेगा, एंड अगर मिल जाए तो अच्छी बात है, बट नहीं मिलता है शायद, so I am not sure, but ना सोच कर चलिएगा, राइट। सो यस, ये इन्फॉर्मेशन थी। बाकी आपने लिंक देखा था, उसी से डाउनलोड करके आप फॉर्म ले देख लीजिएगा। एंड देखिए यहाँ पे कहीं पे भी सेंड करने के लिए एड्रेस नहीं दिया है, तो आई थिंक अगर आप खुद से जाकर के सबमिट करें तो बेटर होगा, अदरवाइज आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मतलब कॉन्टैक्ट करके कंफर्म कर लीजिएगा, उसके बाद अप्लाई करिएगा। So yes guys, that is it for today. ये था आज का वीडियो, ये थी इन्फॉर्मेशन JADAVPUR UNIVERSITY से रिलेटेड। अगर हेल्पफुल लगा हो वीडियो तो प्लीज़ इसे शेयर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को, सो दैट बाकी इन्फॉर्मेशन ऐसे ही आपको मिलती रहे। सो, जैसा मैंने कहा, that is it for today. Thank you so much for watching this video.